तो this next question is from December 2013। तो इस क्वेश्चन में मैक्सिमम लोगों ने गलती क्या करी, जब हम क्वेश्चन का फॉर्मेट देखते हैं तो यहाँ कुछ थ्योरी होता है पी और उसके बाद यहाँ ऑप्शन होते हैं ए बी सी डी। तो जब भी आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है तो पहले ये देख लेना कि आपको क्या दिया हुआ है कि इफ पी देन पूछा गया है, या दूसरा फॉर्म हो सकता है क्वेश्चन का कि क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पी दिया हुआ है, यहाँ ऑप्शन दिए हुए हैं ए बी सी डी और यहाँ लिखा हुआ है इफ। तो इसका मीनिंग क्या है कि ऑप्शन से क्वेश्चन की तरफ जाना है, और इसका मीनिंग क्या है, क्वेश्चन से ऑप्शंस को आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। और जैसे यहाँ इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि आर एन से आर एन पे कोई एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, then which of following statement implies that, तो यानी कि कौन सा ऑप्शन इंप्लाई कर रहा है कि टी हमेशा बाइजेक्टिव होगा। तो टी जो दिया हुआ है आर एन से आर एन पे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन या लीनियर ऑपरेटर, और फर्स्ट ऑप्शन उसने दिया हुआ है कि नलिटी ऑफ टी एन हो जाए, तो नलिटी ऑफ टी एन हो गया तो ये कभी भी वन वन नहीं रहेगा। तो इस ऑप्शन से ये इंप्लाई नहीं हो रहा कि ये बाइजेक्टिव होगा। Second, rank of T is equal to nullity of T, rank of T और नलिटी ऑफ टी, अगर एन को मैं टू ले लेता हूं और नलिटी और रैंक वन ले लेता हूं तो ये भी इंप्लाई नहीं करेगा कि वन वन और ऑन टू ऑपरेटर। और C, rank of T plus nullity of T, maximum student ये आंसर मार्क करके आते हैं, बट ये स्टेटमेंट तो हमेशा ट्रू है। उसने ये नहीं पूछा कि टी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है तो कौन सा ट्रू होगा, उसने ये पूछा कि किस ऑप्शन से इसको हम बाइजेक्टिव बना सकते हैं। तो ये तो हमेशा ट्रू होता है हर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, तो this information does not implies T is bijective. और डी दिया हुआ है उसने rank of T minus nullity of T is N, ठीक है। अब ये अगर ट्रू हो गया और हर linear transformation he rank of T plus nullity of T is equal to N हमेशा होता है, तो यहां से two time rank of T is equal to two time N आ जाएगा, तो रैंक ऑफ टी एन हो जाएगा और नलिटी ऑफ टी फिर क्या हो जाएगा, जीरो। तो mapping should be one one and onto, तो D option should be correct, remaining all are false option. Clear है? तो यहां मेनली आपको ये आइडेंटिफाई करना था कि कौन सा ऑप्शन से आप टी को वन वन ऑन टू बना सकते हो। क्लियर?